किसान भाइयों, यह क्रिस्टल कंपनी का CHR 846 variety है और आज वीडियो बनाने का उद्देश्य है कि तीन दिन तक लगातार बारिश हुई और हवाएं भी खूब तेज़ी गति से चली, उसके बावजूद भी यह वैरायटी कहीं से गिरी नहीं है। कल भी खूब बारिश हुई है, लेकिन उसके बावजूद भी फसल कहीं से नहीं गिरी, कोई नुकसान नहीं इस वैरायटी में देखा गया है। और बालियां भी इसकी पूरी तरह से स्वस्थ हैं। अब देखिए दाने वगैरह खूब मोटे मोटे हैं और लंबी बाली है और वजनदार दाने हैं, पहिया भी कम है इसमें। और इस वैरायटी को हम 10 में 10 नंबर दे सकते हैं। कल्लों का फुटाव इसमें 12 से 13 है और बालियां लंबी हैं और दो सौ बयालीस तिरालीस दाने हैं इस वैरायटी में। तो और समयावधि की बात करें तो 125 से 30 दिन का समय लेती है, मिला जुला के मध्यम अवधि में तैयार हो जाती है। और यदि आपकी ज़मीन थोड़ा ऊंचास है या मध्यम है तो हाँ, इस वैरायटी को आप लगा सकते हैं। और यह hybrid variety है। आप देखिए फसल कहीं से नहीं गिरी है। और यहीं बगल में आप देखिए सिल्की की फसल है, पूरी तरह से गिर चुकी है। और वहाँ एक फसल है वो भी गिर चुकी है, जबकि हरी फसल है, लेकिन तीन दिन की बारिश यह झेल ली है और कहीं से यह फसल नहीं गिरी है। तो बहुत से किसान भाई चाहते हैं कि 125 से 30 दिन की वैरायटी हो और मोटे धान की हो, हाइब्रिड हो, और उसकी खासियत के रूप में चाहते हैं कि बाली भी लंबी हो, दाने भी ज़्यादा हों, पैदावारी भी ज़्यादा मिले और सबसे अच्छी बात यह हो कि गिरे ना फसल। जब विपरीत मौसम हो तो फसल गिरे ना। तो आप देखिए फसल कहीं से नहीं गिरी है, देखिए कहीं से नहीं गिरी है और बारिश का भी कहीं असर नहीं देखा जा रहा है। और एक खासियत और हमने देखा कि इस वैरायटी में कहीं से हल्दी बीमारी का अटैक नहीं है। किसी भी दाने में आप हल्दी नहीं देख पाएंगे, हल्दी बीमारी नहीं देख सकते हैं। देखिए सारे दाने स्वस्थ हैं, पूरी बाली बिल्कुल स्वस्थ है, कहीं से इसमें हल्दी बीमारी भी नहीं लगी है। तो देखा जाए तो 125 से 30 दिन की वैरायटी में यह टॉप क्लास की वैरायटी है। और पैदावारी की बात करें तो हमें पूरा उम्मीद है इस वैरायटी से 22 से 25 कुंतल प्रति एकड़ इस वैरायटी से पैदावारी मिल सकती है। और पौधे की हाइट भी देखिए सामान्य है, यानी कि मीडियम हाइट है, बहुत ज़्यादा पौधे की हाइट भी नहीं है। और बहुत गजब की फसल भी लग रही है। पत्तियां भी देखिए चौड़ी हैं, जो झंडा पत्ता होता है वो चौड़ा और स्वस्थ है। और बालियां बिल्कुल पकाव की ओर अग्रसर है और 10 अक्टूबर तक यह फसल बिल्कुल कट जाएगी। और तीन दिन तक लगातार मौसम ख़राब रहा, वर्तमान में भी, भी मौसम ख़राब ही है, लेकिन आज बारिश नहीं हो रही। काल कल बहुत ज़बरदस्त भयंकर बारिश हुई है। अब आप देखिए यहाँ पानी का बहाव हुआ है, कितना तेज़ी गति से पानी बह करके इधर से गया।
तो यह टॉप क्लास की वैरायटी यदि चाहते हैं कि ऐसी कोई फसल लगाना जो गिरे ना, तो यह फसल आप लगा सकते हैं, यानी कि CHR 846 धान आप लगा सकते हैं। यह हाइब्रिड पैडी है और क्रिस्टल सीड का आती है। प्रचार करने का उद्देश्य नहीं है, लेकिन हकीकत में यदि अच्छी साबित है हुई है तो हमें कहना भी चाहिए। तो यदि आप दुकान पे जाएं तो दुकानदार से इस वैरायटी की चर्चा ज़रूर करें। और आप 125 से 30 दिन की वैरायटी चाहते हैं मोटे धान की, और ख़ास तौर पे इस तरह से मोटे धान की और मीडियम लंबाई का और खूब मोटा दाना हो, तो आप ज़रूर चर्चा करिए दुकानों पे। यदि आपके अगल-बगल की दुकान पे मिल रही है तो आप लगाइए इस वैरायटी को, नहीं मिल रही है तो किसी और कंपनी का लगाइए, लेकिन यह श्योर है कि यह वैरायटी बहुत अच्छा साबित हुई है। तने का मजबूत है, कल्ले थोड़ा कम निकले हैं, किसी किसी पौधे में सात आठ कल्ले हैं, किसी में बारह तेरह कल्ले हैं। और बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र भी नहीं लेती है, किसान ने इसमें बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र वगैरह यूज नहीं किया है। यहाँ तक कि इसमें रोपाई के समय किसान ने डीएपी का भी इस्तेमाल नहीं किया है। और पहला यूरिया उन्होंने पंद्रह से बीस दिन की जब फसल हुई उस समय दिया, और एक यूरिया उन्होंने जब चालीस दिन की फसल हुई उस समय दे दिया। जिंक और सल्फ़र का इस्तेमाल उन्होंने पहले यूरिया के साथ किया था और थोड़ा सा सल्फ़र दूसरे यूरिया के साथ उन्होंने दिया था। तो बहुत ज़्यादा इसमें उर्वरक की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है और कोई फंगिसाइड वगैरह का भी इस्तेमाल किसान ने इसमें नहीं किया था और कोई कीट कीट वगैरह भी इसमें नहीं लगे थे। केवल जब बालियाँ निकली और दाने बनने शुरू हुए तो उस समय किसान ने गंधी व कीट के नियंत्रण के लिए कीटनाशक का स्प्रे किसान ने किया था। और किसान इस वैरायटी से काफ़ी गदगद हैं, कारण कि इतना ख़राब मौसम होने के बावजूद यह फसल गिरी नहीं, इस वजह से गदगद है और पैदावारी उन्हें अच्छी मिलेगी। और अब हमें लगता है कि मौसम साफ़ हो जाएगा, क्योंकि अब बारिश नहीं होगी, हवा नहीं बहेगा, तो निश्चित तौर पे आठ से दस अक्टूबर तक किसान इसकी कटाई कर चुके होंगे। यदि कोई किसान भाई इस वैरायटी को लगाए हैं तो उनकी फसल कैसी है इसके बारे में भी आप बता सकते हैं कमेंट के माध्यम से। वहीं यदि पिछले साल कोई किसान भाई इसकी खेती किए होंगे तो अभी इस वैरायटी के बारे में ज़रूर बताएं, क्या उन्हें पैदावारी मिली है, वैरायटी कैसी है, तो ज़रूर जानकारी दीजिए। तो किसान भाइयों, जानकारी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। अगले वीडियो में एक नई जानकारी लेकर फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।